Hello friends, welcome to my official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं BEL का जो रिक्रूटमेंट का NOTIFICATION रिलीज़ किया गया है इसके बारे में। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स का रिक्रूटमेंट का एडवर्टीजमेंट रिलीज़ किया गया है, जिसमें आपका टोटल 232 वैकेंसीज हैं, 232 वैकेंसीज हैं। प्रोबेशनरी इंजीनियर्स की 205 वैकेंसीज हैं, प्रोबेशनरी ऑफिसर की आपकी 12 वैकेंसीज हैं और प्रोबेशनरी अकाउंट्स ऑफिसर की 15 वैकेंसीज हैं। टोटल आता है हमारा 232 वैकेंसीज। प्रोबेशनरी इंजीनियर में कौन-कौन से डिसिप्लिन मांगी गई हैं, कौन-कौन सी ब्रांचेस एल, एलिजिबल हैं, ये आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। एज अगर देख लेते हैं, एज की बात करते हैं तो मैक्सिमम एज है आपकी 25 ईयर्स। किसके लिए? प्रोबेशनरी इंजीनियर और प्रोबेशनरी ऑफिसर एचआर के लिए। और ये बोला गया है एज होना चाहिए एज ऑन 1 सितंबर 2023 तक 25 ईयर्स। अकाउंट्स ऑफिसर की बात करें तो इनके लिए जो मैक्सिमम एज है वो है 30 ईयर्स। सैलरी की अगर हम बात करें तो बेसिक पे देखिए आपका 40,000 है, इसके साथ साथ 3% का पर ईयर का इंक्रीमेंट है और लास्ट बेसिक पे 1,40,000। बेसिक पे के अलावा आपको क्या क्या दिया जाएगा? डीए दिया जाएगा, एचआरए दिया जाएगा, conveyance allowance, performance related pay, medical reimbursement और जो भी इसके अलावा अदर अलाउंसेज होंगे। तो सीटीसी जो आपका बनेगा वो बनेगा 12 लाख से 12.5 लाख पर एनम। ठीक है, आगे बात करते हैं किस किस ब्रांचेस में वैकेंसीज आई हैं। प्रोबेशनरी इंजीनियर देखिए 124 वैकेंसीज हैं, किस में मांगी गई हैं? इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में। अभी आगे हम देख लेंगे इसमें और कौन-कौन से इसकी इक्विवेलेंट ब्रांचेस एलिजिबल हैं। B BTech BSc engineering मांगा गया है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में। प्रोबेशनरी इंजीनियर ई टू लेवल का है आपका, इसमें 63 वैकेंसीज हैं। B BTech BSc engineering graduate in mechanical और उसके बाद है आपका B BTech BSc engineering graduate in computer science. Computer science में 18 वैकेंसीज हैं, मैकेनिकल में 63 वैकेंसीज हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में 124 वैकेंसीज हैं। एचआर में बात करें तो 12 वैकेंसीज हैं। यहाँ पर क्या बोला गया है, 2 साल का MBA या फिर एमएसडब्ल्यू या फिर पोस्ट ग्रेजुएट का आपका डिग्री या फिर diploma in human resources, industrial relation और personnel management, human resources management, industrial relations और पर्सनल मैनेजमेंट। अकाउंट्स ऑफिसर में CA मांगा है या फिर सीएमए मांगा है फाइनल। ठीक है, टोटल वैकेंसीज हैं 15। आगे देख लेते हैं और इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। टोटल आप देखिए 232 वैकेंसीज हैं। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 96 vacancies, OBC NCL non creamy layer 62, SC की 34, एसटी की 17 वैकेंसीज और ईडब्ल्यूएस की आपकी 23 वैकेंसीज। तो टोटल बनता है हमारा 232 वैकेंसीज। एलिजिबल क्वालिफिकेशन देखिए, for probationary engineer post U R oblique O B C oblique E W S candidates with first class in B E BTech B S C engineering graduate. तो अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए बोला गया है फर्स्ट क्लास, यानी कि 60% मार्क्स आपको चाहिए।
Electronics, electronics and communication, electronics and telecommunication, communication, telecommunication, mechanical, computer science, computer science and engineering. So total आप देख सकते हैं ये सारी ब्रांचेस एलिजिबल है। इसके बाद बोला है यहाँ पर candidates with first class in A M I E, A M I E T E, G I E T E, अगर आपने ये भी आपके पास डिग्री तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। S T, S C, S T, P W D candidates with pass class in above degree disciplines are eligible to apply. मतलब इनके लिए 60% रिक्वायरमेंट नहीं, बस पास हो जाए उतना इनके लिए सफिशिएंट है, सिर्फ पास आपका होना चाहिए और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है नोट में other equivalent disciplines will not be considered, यानी कि जो यहाँ पर मेंशन है बस वही लोग अप्लाई कर सकते हैं, इसके अलावा और कोई भी इक्विवेलेंट डिग्री है आपकी तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। Calculation of percentage of marks in the qualifying degree would be governed by institute oblique university rules. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए एचआर में यहाँ पर भी वही बोला गया है, U R, O B C, E W S इनके लिए फर्स्ट क्लास चाहिए और बाकी S C, S T, P W D इनके लिए पास होना चाहिए। ठीक है, अकाउंट्स ऑफिसर के लिए बोला गया है pass class in C A oblique C M A final from the Institute of Chartered Accountant of India और the Institute of Cost Accountant of India. Age criteria बता दिया गया है 25 ईयर्स है आपका प्रोबेशनरी इंजीनियर्स और प्रोबेशनरी ऑफिसर एचआर के लिए, और अकाउंट्स के लिए 30 ईयर्स। ठीक है, S C S T candidates और O B C N C L candidates के लिए एज में रिलैक्सेशन दिया गया है, एस सी एस टी के लिए 5 ईयर्स, ओ बी सी के लिए 3 ईयर्स। ठीक है, और आगे देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर बोला गया है candidates should be able to produce caste certificate issued by the competent authority on और आफ्टर 1 सितंबर 2022। ठीक है, 1 सितंबर 2022 के बाद का आपका ये सर्टिफिकेट बना होना चाहिए अगर आप अदर कैटेगरी में अप्लाई करते हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, वो आपका 1 सितंबर 2022 के बाद का बना होना चाहिए। ठीक है, ईडब्ल्यूएस के लिए बोला गया है candidate shall be in possession of the requisite income and asset certificate based on the income for financial year 2021-22 and issued on और after 1 April 2022 after completion of financial year 2021 और 22, यानी कि 1 अप्रैल 2022 या उसके बाद का आपका सर्टिफिकेट बना होना चाहिए। और क्या बोला है, applicants photo on the certificate should be duly pasted, signed and stamped by issuing authority. ठीक है, नंबर ऑफ पोस्ट आपको बता दिया गया, टोटल 232 वैकेंसीज हैं, 124 इलेक्ट्रॉनिक्स में है, 63 मैकेनिकल में है, 18 कंप्यूटर साइंस, 12 ह्यूमन रिसोर्स और 15 आपका अकाउंट्स की। प्लेस ऑफ पोस्टिंग देखिए कहाँ पर आपकी पोस्टिंग हो सकती है, बैंगलोर, कर्नाटका, गाजियाबाद यूपी, पुणे महाराष्ट्र, हैदराबाद तेलंगाना, चेन्नई तमिलनाडु, मछलीपत्तनम आंध्र प्रदेश, पंचकुला हरियाणा, कोटद्वार उत्तराखंड और नवी मुंबई महाराष्ट्र में। ठीक है, लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन है 28 अक्टूबर 2023। ONLINE REGISTRATION आज से स्टार्ट हो गया है। फीस है आपकी जनरल कैंडिडेट, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी एनसीएल के लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये।
एक हज़ार आपका इसका फ़ीस है और इसके अलावा अट्ठारह परसेंट जी एस टी है, तो वो आपका टोटल बन जाता है ग्यारह सौ अस्सी रुपये, one thousand one hundred eighty rupees. ठीक। S C, S T, P W D, E S M यानी कि ex serviceman candidates are exempted from payment of application fees, इनके लिए कोई फीस नहीं है। मेथड ऑफ सिलेक्शन देख लीजिए। Candidates who meet the qualifying criteria and whose online applications have been accepted will be provisionally shortlisted for the computer based test. Based on the performance in computer based test, candidates will be provisionally shortlisted for interview. तो आपका एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, और जो सिलेक्शन होगा वो आपका दोनों ही वेटेज होगा, मतलब कि आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का भी मार्क्स ऐड होगा और इंटरव्यू का भी। Selection will be based on the performance of the candidate in both the computer based test and interview. ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में आपके लिए देखिए इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है the computer based test will be held at centres mentioned in annexure A. यह भी आगे हम आपको दिखा देंगे। Candidates should choose five test centre nearest to their place of correspondence. पांच टेस्ट सेंटर आप चूज कर सकते हैं और बोला है allocation of the test centre will be done based on the availability of the test centre. ठीक है, तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए, तो जो आप फर्स्ट प्रेफरेंस देंगे हो सकता है आपको वही टेस्ट सेंटर मिल जाए। कैसे अप्लाई करना है, ऑनलाइन वेबसाइट पे आपको उनका जाना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, डायरेक्ट आप जा करके वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और पूरा प्रोसीजर यहाँ पर दिया गया है आपको कैसे अप्लाई करना है, स्टेप वन स्टेप टू सब कुछ यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, इसके अलावा अगर मान लीजिए सपोज़ आपको कोई प्रॉब्लम आती है, कुछ भी है, तो यहाँ पर एक नंबर दिया गया, आप वहाँ पर भी कॉल कर सकते हैं, वहाँ पर भी इंक्वायरी कर सकते हैं। आगे देख लेते हैं इसमें और क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। देखिए यहाँ पर बोला गया है in case of any clarifications regarding the advertisement please feel free to contact through help desk tab integrated in the application portal. Application portal में आपको हेल्प डेस्क टैब दिया गया है, या फिर आप इस टोल फ्री नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं which is nine five one three one six double five eight six. ठीक है, please note that no other form of communication will be entertained including telephone calls, conventional mail, other email etcetera. ठीक है, कोई और भी आप जो है सिर्फ और सिर्फ या तो आप हेल्प डेस्क टैब है वहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप मेल वगैरह लिखेंगे वो सब एक्सेप्टेबल नहीं है। अब देखिए ये हैं आपके एग्जामिनेशन सेंटर्स, हर एक सिटी में कितने सेंटर्स दिए गए हैं आप देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश में चार हैं, अरुणाचल प्रदेश में एक है, असम में एक है, बिहार में आप देख सकते हैं पाँच हैं, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दिल्ली एनसीआर, गोवा, गुजरात, हरियाणा, यहाँ पर हर एक स्टेट दिया गया है और उससे रिलेटेड उसके टेस्ट सेंटर्स दिए गए हैं, आप चेक कर सकते हैं। तो जो भी आपको सूटेबल लगते हैं आप वो टेस्ट टेस्ट सेंटर्स चूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ एफ ए क्यूज़ दिए गए हैं, कौन-कौन सी डिफरेंट कैटेगरी है वो यहाँ पर लिखी है। एज लिमिट वो भी आपको बताई गई है किसके लिए क्या-क्या है और किसके लिए एज का रिलैक्सेशन है, ये भी यहाँ पर क्लियरली मेंशन है। ठीक है, क्वालिफिकेशन जनरल के लिए फर्स्ट क्लास, ओबीसी के लिए फर्स्ट क्लास, ईडब्ल्यूएस के लिए first class, SC ST PWD के लिए पास। फीस भी यहाँ पर लिखी गई है, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए। Ex serviceman, SC ST PWD इनके लिए कोई फीस नहीं है, ठीक है। वेरियस स्पेशलाइजेशंस, कौन कौन सी ब्रांचेज एलिजिबल हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स में देखिए, electronics, electronics and communication, electronics and telecommunication, communication, telecommunication. Mechanical में सिर्फ मैकेनिकल इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंस में कंप्यूटर साइंस और computer science and engineering. Human resource में MBA, MSW, PG degree और diploma in human resource management, industrial relations, personnel management, ठीक है, from AICTE approved colleges oblique universities. In case of dual degrees of HR with another specialization, HR should be the major subject. आगे बात करते हैं accounts, CA CMA final from the Institute of Chartered Accountant of India और कॉस्ट अकाउंटेंट ऑफ इंडिया। इसके बाद देखिए यहाँ पर बोला गया है what are the language options for computer based test. Hindi में भी होगा और आपका इंग्लिश में भी होगा। Candidates will have a choice between Hindi and English. Test centres कौन कौन से हैं पूरा आपको यहाँ पर दिया गया है, जो कि आप टेस्ट सेंटर्स चूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बोला गया है do I need to pay the application fees only and have the bank challan, तो यहाँ पर लिखा हुआ है no, once you fill the application you will be redirected to the payment gateway for payment of application fees. और कितनी फीस देनी है ये भी यहाँ पर क्लियरली मेंशन है, ठीक है। और एज सच यहाँ पर कुछ ये लिखा हुआ है will candidates be eligible for reimbursement of cost of travel, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, किसी भी तरह का रिम्बर्समेंट आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है। बाकी आप कोई और जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, किसी भी तरह की आप इंक्वायरी चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं। जो ये आपको रिम्बर्समेंट है, ये देखिए क्या बोला गया है कि जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा इसका रिम्बर्समेंट नहीं मिलेगा, लेकिन out station candidates short listed for the interview will be eligible for reimbursement of second class to and fro train fare by the shortest routes, ठीक है। तो अगर आप शॉर्ट लिस्ट हो जाते हैं, आउट स्टेशन कैंडिडेट्स हैं, तो आपको इंटरव्यू के लिए रिम्बर्समेंट मिल जाएगा, लेकिन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए किसी को नहीं मिलेगा। तो किसी भी तरह की जानकारी चाहते हैं आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, PDF Download कर सकते हैं और डायरेक्ट ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So thank you very much and thank you for watching.